नमस्कार विद्यार्थियों, Hindi Pariwar में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम संत कबीर द्वारा रचित साखी का Part - 2 सीखेंगे। अगर आपने Part - 1 नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जरूर देखिए। video कैसा लगा comment करके बताइए। और Part - 2 शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। और video पसंद आएगा तो video को लाइक करें, comment करें और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें, जिससे कि ज़रूरतमंद विद्यार्थियों तक video पहुंच सके। Part - 1 में हमने 4 दोहे सीखे थे, अब पांचवें दोहे की शुरुआत करते हैं। पांचवें दोहे में कवि कहते हैं कि बिरह भुवंगम तन बसै, मंत्र न लागे कोई। बिरह मतलब वियोग, भुवंगम मतलब सांप, तन मतलब शरीर, बसे मतलब रहता है। जब वियोग रूपी सांप हमारे शरीर में रहता है ना, अर्थात जब हम किसी की याद में तड़पते रहते हैं, किसी के विरह वेदना में तड़पते रहते हैं, किसी से बिछड़ कर तड़पते रहते हैं ना, तब मंत्र न लागे कोई, तब हमारे ऊपर कोई मंत्र काम नहीं करता, कोई उपाय काम नहीं करता और हम बेचैन रहते हैं, हमारा मन नहीं लगता। कबीरदास जी कहते हैं कि राम वियोगी ना जीवे, और राम के वियोग में तड़पने वाला तो ना जीवे, बच ही नहीं सकता, जिंदा ही नहीं रह सकता। राम से बिछड़कर, राम से दूर रहकर राम का प्रेमी जिंदा ही नहीं रह सकता। और अगर वो बच भी गया तो जीवे तो बौरा होए, अगर वो जिंदा बच भी गया तो पागल हो जाता है। राम के वियोग में तड़पने वाला इंसान जिंदा बचता ही नहीं, बच भी गया तो पागल हो जाता है। तो प्रभु प्रेम को दर्शाया है कबीरदास जी ने। कहते हैं कि प्रभु से, श्री राम से बिछड़कर कोई आज तक जिंदा रह ही नहीं सका। बेटा ये सच है, प्रेमी प्रेमिका से बिछड़ कर नहीं रह पाती, पत्नी पति से दूर रहकर नहीं रह पाती। अगर पति से दूर रहकर, प्रेमी से दूर रहकर प्रेमिका और पत्नी नहीं रह सकते, तो सोचो राम से दूर रहकर कौन जिंदा रह सकता है? राम से बिछड़कर कौन जिंदा रह सकता है? जो राम का ही प्रेमी है वो राम से बिछड़ कर या तो मर ही जाता है और बच भी गया तो पागल हो जाता है। इसलिए कबीरदास जी कहते हैं कि जब कोई इंसान किसी के वियोग में तड़पता रहता है तो कोई उपाय काम नहीं करता। आइए इसका भावार्थ देखेंगे। कबीरदास जी कहते हैं कि जब वियोग रूपी सांप हमारे शरीर में रहता है तब कोई मंत्र, कोई उपाय काम नहीं करता और प्राणी विरह वेदना में तड़पता रहता है, किंतु राम के वियोग में तड़पने वाला प्राणी जीवित नहीं रह सकता।
अगर वह जीवित रहता भी है तो पागल हो जाता है, अगर वह जीवित रहता भी है तो पागल हो जाता है। आइए अब हम अगले दोहे की तरफ पढ़ते हैं। निंदक नेड़ा राखिए आंगन कुटी बधाए। निंदक मतलब निंदा करने वाला, बुराई करने वाला। नेड़ा मतलब नजदीक, पास, राखिए मतलब रखिए, आंगन मतलब आंगन में, घर के आंगन में, कुटी बधाई, झोपड़ी बनवा दीजिए, कुटिया बनवा दीजिए। कबीरदास जी कहते हैं जो आपकी बुराई करने वाला है ना, उसे हमेशा पास में रखिए अपने। हो सके तो अपने घर के आंगन में उसके लिए भी एक कुटी बधाए, कुटिया बना दीजिए, क्योंकि वो बिन साबुन पानी बिना, बिना साबुन और पानी के निर्मल करे सुभाए, आपके मन को, आपके स्वभाव को निर्मल कर देगा, पवित्र कर देगा, स्वच्छ कर देगा। इसलिए अपनी बुराई करने वाले को हमेशा अपने पास रखिए। ये सच है बेटा, क्योंकि जब जब कोई हमारी बुराई करेगा तो हम उसमें सुधार करेंगे। मुझे याद आता है जब आ, हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से पत्रकार ने पूछा कि आपके लोग इतनी बुराई करते हैं, इतनी निंदा करते हैं, फिर भी आप उनकी तारीफ क्यों करते हैं? तो उन्हें बड़ा सुंदर सा जवाब दिया कि हम उनकी तारीफ इसलिए करते हैं ना कि वो हमारी कमियों को बताते हैं, वो हमारी बुराइयों को बताते हैं। तो जो जो वो हमारी कमियों को बताते जाते हैं हम उसे सुधार करते जाते हैं। इसलिए धीरे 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 हम अपनी कमियों को दूर कर लेते हैं, इसलिए हम उनकी बधाई, उनको बधाई देते हैं, इसलिए हम उनकी तारीफ करते हैं। इसलिए कवि कहते हैं कि जो हमारी बुराई करे उसे हमेशा पास में रखिए, क्योंकि वो धीरे धीरे हमारे मन को, हमारे स्वभाव को निर्मल कर देगा, स्वच्छ कर देगा। अगर भावार्थ देखेंगे तो कबीरदास जी कहते हैं कि जो हमारी निंदा करता है उसे हमेशा अपने पास रखना चाहिए। हो सके तो उसके लिए अपने आंगन में कुटिया बनवा दीजिए, जो बिना साबुन और पानी के आपका स्वभाव स्वच्छ कर देगा। अर्थात निंदकों की निंदा भरी बातें सुनकर हम अपनी कमियों को सुधार लेंगे। अब आगे बढ़ते हैं सातवें दोहे की तरफ, और सातवें दोहे में कबीरदास जी ने प्रेम के महत्व को दर्शाया है कि पोथी पढ़ी पढ़ी जग मुआ। पोथी मतलब पुस्तक, पढ़ी पढ़ी मतलब पढ़ पढ़ कर, जग मतलब संसार, मुआ मतलब मर गया। पंडित मतलब ज्ञानी, भया न कोई मतलब कोई नहीं हो सका। कहते पुस्तक पढ़ पढ़ के संसार के लोग मर रहे हैं, लेकिन आज तक ज्ञानी कोई नहीं बन सका, विद्वान कोई नहीं बन सका। विद्वान वही हुआ एक आखिर पियो का, एक आखिर मतलब अक्षर, पियो मतलब प्रेम का, पढ़े सुपंडित होए। जिसने प्रेम के एक अक्षर को पहचान लिया, जिसने प्रेम के एक अक्षर को पढ़ लिया, वही पंडित हो गया, वही ज्ञानी हो गया। कबीरदास जी कहते हैं जो ईश्वरीय प्रेम को पहचान लिया ना, ईश्वरीय प्रेम को समझ लिया ना, वही ज्ञानी बन गया। पुस्तक पढ़कर आज तक कोई ज्ञानी बन ही नहीं सकता। इसलिए ईश्वरीय प्रेम को समझिए, प्रेम के अक्षर को, प्रेम के शब्द को पहचानिए।
भावार्थ देखेंगे, कबीरदास जी कहते हैं कि बड़ी बड़ी पुस्तकें पढ़कर संसार में कितने लोग मर गए, सभी विद्वान न हो सके। कवि कहते हैं कि जो ईश्वरी प्रेम का एक ही अक्षर अच्छी तरह से पढ़ ले, अर्थात प्यार का वास्तविक रूप पहचान ले, वही सच्चा ज्ञानी हो जाता है। उम्मीद करता हूं अभी तक आपको पसंद आया होगा। कोई डाउट है तो कमेंट करें, video kaisa laga comment करके बताइए, और video पसंद है तो दोस्तों में शेयर जरूर करिए। आगे चलते हैं आखिरी दोहे की तरफ। आखिरी दोहे में कबीरदास जी कहते हैं कि हम घर जाल्या अपना, जाल्या मतलब जलाया, अपना मतलब अपना, लिया मुराडा, मुराडा मतलब जलती हुई लकड़ी की मशाल, हाथ मतलब हाथ में। कहते हैं हमने अपने हाथ में लकड़ी की जलती हुई मशाल लेकर अपने घर को जला दिया। अब अपने घर को जला दिया मतलब घर में आग नहीं लगा दिया बेटा, अपने घर का त्याग कर दिया। कहते ना किसी चीज का त्याग कर देना मतलब उसे समाप्त कर देना है। आपने अपने घर का त्याग कर दिया मतलब आपने अपने घर को जला दिया। आपने अपने भाई का त्याग कर दिया मतलब भाई को मार दिया। आपने अपने परिवार का त्याग कर दिया मतलब परिवार को समाप्त कर दिया। तो यहां त्याग करना मतलब छोड़ के चले जाना, उनसे कोई संबंध कोई मतलब ना रखना। तो कबीरदास जी कहते हैं कि हम घर जाल्या अपना, हमने अपने घर का त्याग कर दिया है। लिया मुराडा हाथ, अपने हाथों में ईश्वरीय प्रेम के जलते हुए मशाल को लेकर हमने घर का त्याग कर दिया। अब घर जालो तास का, तास मतलब उसका, अब मैं उसके घर को जलाऊंगा, अर्थात अब उसे मोह माया के बंधन से मुक्त करूंगा। जे चले हमारे साथ, जो हमारे साथ चलना चाहता है, जो हमारे साथ ईश्वरीय प्रेम को अपनाना चाहता है, मोह माया का त्याग करना चाहता है, अब हम उसके घर को जलाएंगे। भावार्थ देखते हैं, कवि कहते हैं कि मैंने हाथ में विरह की जलती मशाल लेकर अपना घर जला डाला, अर्थात अपने घर का त्याग कर दिया और मोह माया से मुक्त हो गया। अब मैं उसका घर जलाऊंगा जो हमारे साथ भक्ति मार्ग पर चलने को तैयार है, जो मोह माया के बंधन से मुक्त होना चाहता है, अर्थात उसके मन में भी ईश्वर के प्रति प्रेम तथा संसार के प्रति विरक्ति की भावना जगा दूंगा, जो हमारे साथ चलना चाहता है। यहीं पर साखी समाप्त होता है। उम्मीद करता हूं आपको बहुत पसंद आया होगा। video kaisa laga? Video अच्छा लगा तो video को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लें। हम मिलेंगे नए video में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।